स्वागत है दोस्तों आपका confusion nine dot two dot eleven में। दोस्तों जैसा कि बहुत पहले बिहार विधानसभा का जो आप लोग ग्रुप डी के लिए जो पोस्ट अप्लाई किए थे उसका इंटरव्यू का डेट आ गया है और कैसे क्या करना है सारा डिटेल बता दिया गया है, कब से शुरू हो रहा है और कैसे इंटरव्यू में शामिल होंगे, एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना होगा, वो सारा डिटेल इसमें बता दिया गया है। तो जो भी Bihar Vidhan Sabha में ग्रुप डी के लिए जो अप्लाई किए थे ड्राइवर छोड़ करके, क्योंकि ड्राइवर का अलग से ले लिया गया है एग्ज़ाम वगैरह सारा कुछ, तो उसके लिए है यहाँ पे एक नोटिस आया है, तो देख लीजिएगा। यहाँ पे यहाँ पे सबसे नीचे चले जाइएगा बिहार, बिहार विधानसभा का वेबसाइट ओपन करके, और यहाँ पे आप देखिएगा important notice regarding advertisement number zero four oblique दो हज़ार अठारह। ये अलग है, जीरो एडवर्टाइजमेंट नंबर फोर अठारह पोस्ट ड्राइवर के लिए अलग था जो हो चुका है। ये जो नया जो बाकी बच गया था पोस्ट जिसके लिए केवल इंटरव्यू था, जिसमें मर, म, माली था, दरबान था, परिचारी का था पोस्ट, बहुत सारा पोस्ट था, तो वो उसके लिए है रिगार्डिंग। तो इसे मैं डाउनलोड करके आप लोग को ओपन कर लेता हूँ। इसे आप क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आप इसे ओपन कर लीजिएगा और ओपन करने के बाद यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या-क्या पूरा डिटेल है। आपको सारा मैं डिटेल दे दूंगा ताकि आपको फिर आ, समझने में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। चलिए, यहाँ पे लिखा गया है कि बिहार विधानसभा सचिवालय के विज्ञापन संख्या जीरो फोर ऑब्लिक दो हज़ार अठारह के अंतर्गत पुस्तकालय परिचारी, क्रम पत्र वितरक, कार्यालय परिचारी, कार्यालय परिचारी दरबान, कार्यालय परिचारी सफाई कर्मी, कार्यालय परिचारी माली एवं कार्यालय परिचारी फर्रास के पदों पर भर्ती हेतु साक्षात्कार दिनांक ग्यारह नौ दो हज़ार उन्नीस से सभा सचिवालय के एनेक्सी भवन में होगा, यानी कि 11 सितंबर 2019 से शुरू हो जाएगा। दूसरा नंबर पे लिखा हुआ साक्षात्कार online interview slot booking system द्वारा होगा, जिसके माध्यम से अभ्यर्थी अपने सुविधा अनुसार साक्षात्कार के लिए तिथि एवं समय का चयन कर सकते हैं। तो इसका मतलब है, और online interview slot booking system का लिंक बिहार विधानसभा की वेबसाइट www.vidhansabha.bih.nic.in पर दिनांक 22 अगस्त को 22 अगस्त 2019 को 11 बजे पूर्वाह्न से 2 सितंबर 2019 को 5 बजे अपराह्न तक उपलब्ध रहेगा। यानी कि एक online interview slot booking system का जो लिंक है वो आपको 22 अगस्त तक जारी कर देगा। इस लिंक पर क्लिक करके आप जो वहाँ पे मांगा जाएगा, आपका शायद एप्लीकेशन आईडी पासवर्ड जो आप होंगे वो शायद मांगा जाएगा, और उसके बाद वहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आप किस डेट को और कितने बजे टाइम में इंटरव्यू देना चाहते हैं, वहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा।
उसके बाद वो सबमिट कर दीजिएगा। यहाँ पे चौथा नंबर पे लिखा गया, सर्वप्रथम अभ्यर्थी अपना एप्लीकेशन नंबर एवं डेट ऑफ बर्थ के द्वारा लॉगिन कर साक्षात्कार के लिए तिथि एवं समय डालकर स्लॉट बुक करेंगे। स्लॉट बुक करने की प्रक्रिया के उपरांत ही अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकेंगे। अभ्यर्थी दिनांक ग्यारह नौ दो हज़ार उन्नीस तक अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। आवेदक को डाक से बाई पोस्ट प्रवेश पत्र निर्गत नहीं किया जाएगा। छठा नंबर पर है, एक से अधिक पदों के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को आवेदित पदों के लिए अपनी प्राथमिकता दर्ज करना अनिवार्य होगा, जिसके लिए दिनांक तीन नौ दो हज़ार उन्नीस से बिहार विधानसभा सचिवालय के वेबसाइट पर अलग से लिंक जारी किया जाएगा। स्लॉट बुकिंग वाला लिंक में नहीं होगा, ये अलग से लिंक जारी किया जाएगा और निर्धारित अवधि में प्राथमिकता दर्ज नहीं किए जाने की स्थिति में सभा सचिवालय द्वारा प्राथमिकता निर्धारित की जाएगी। सातवां, प्रवेश पत्र पर साक्षात्कार की तिथि, समय एवं अन्य निर्देश अंकित रहेगा। आवेदक प्रवेश पत्र पर अंकित अनुदेश का अध्ययन कर उसका अनुपालन सुनिश्चित करेंगे। आवेदकों को उक्त स्थल पर तलाशी यानी कि फ्रिस्किंग की प्रक्रिया से गुजरना होगा। और अगर किन्हीं का आ, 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 प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं होता तो वो इस ईमेल पर अपना या फिर मोबाइल नंबर पर यहाँ पे दे दिया गया संपर्क कर सकते हैं। और एक चीज़ और यहाँ पे कहा गया है कि आवेदक प्रवेश पत्र के साथ निम्नांकित कागजात की मूल प्रति एवं एक स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति के साथ उपस्थित होंगे। पहला, आवेदन प्रपत्र जिसे ऑनलाइन आवेदन करते समय डाउनलोड किया गया था। दूसरा है वर्तमान में मान्य फोटो पहचान पत्र अथवा Aadhaar card, voter ID card, driving licence, PAN card, सरकारी कार्यालय विभाग आदि द्वारा निर्गत पहचान पत्र। बारह है प्रवेश पत्र पूर्णतः औपबंधिक है। प्रवेश पत्र निर्गत होने से आवेदक की अर्हता संपुष्ट नहीं होती। आपके द्वारा ऑनलाइन आवेदन में की गई प्रविष्टि एवं दी गई सूचना तथा उससे संबंधित कागजात में किसी प्रकार की भिन्नता रहने पर आपकी अभ्यर्थिता रद्द की जा सकती है। तेरह नंबर, जो आवेदक साक्षात्कार के लिए उपस्थित नहीं होंगे अथवा वांछित कागजात प्रस्तुत नहीं करेंगे उन्हें अलग से समय नहीं दिया जाएगा तथा उनकी उम्मीदवारी समाप्त करने पर सभा सचिवालय निर्णय ले सकता है। तो ये था सारा डिटेल, मैंने सारा डिटेल बता दिया है कब से शुरू हो रहा है, स्लॉट बुकिंग कब से शुरू होगा, interview date कब से शुरू होगा, एडमिट कार्ड कब तक आप डाउनलोड कर सकते हैं और at the time of interview आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट ले जाना है। ये सारा कुछ मैंने इस वीडियो के डिटेल में मैंने बता दिया है। अगर आप इस वीडियो पर नए, इस चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो कृपया करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी नया अपडेट आए तो उसका वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुंच सके। इसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।